Hello नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and CITS welder trade channel में। Channel पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलते रहे। दोस्तों आपको इस चैनल पर वेल्डर से रिलेटेड जॉब, थ्योरी, प्रैक्टिकल और दोस्तों अदर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड की जाती है। तो आपने सब नहीं देखा तो जाके वीडियो की प्लेलिस्ट चेक कीजिए, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों। दोस्तों आपको और भी किस चीज़ पे वीडियो चाहिए तो आप Comments Box में मेंशन कर सकते हैं, मैं उस पर आपके लिए वीडियो बना दूंगा। ठीक है दोस्तों। दोस्तों ये जो है Electrode जो है, किसी हमारे सब्सक्राइबर ने मैसेज किया था Comments Box में कि सर Electrode के बारे में बताइए। दोस्तों मैं Electrode के ऊपर वीडियो लेके आया हूँ। दोस्तों कंप्लीट वीडियो नहीं है ये, इसमें मैंने रोड्स का वर्गीकरण और method of coating के बारे में बताया है। तो आप जानना चाहते हैं वीडियो क्लास तक देखते रहिए और वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है, चलिए दोस्तों जानते हैं Electrode के बारे में। Electrode क्या होता है दोस्तों। Electrode, Electrode दोस्तों इसके कई नाम होते हैं। इसको फिलर मेटल भी बोलते हैं, ठीक है, और रोड भी बोलते हैं और वेल्डिंग रोड भी बोलते हैं। ठीक है, इसे कई नामों से बुलाया जाता है। ठीक है, तो हम जानेंगे arc welding electrode से आप क्या समझते हैं। तो जिसका आंसर है दोस्तों arc welding electrode, ठीक है, या उसे क्या बोलते हैं, रोड या फिलर मेटल की वह तार या रोड जो Electrode होल्डर से आर्क तक करंट ले जाती है। ठीक है दोस्तों, आपने Electrode होल्डर देखा होगा जिसमें हम Electrode लगाते हैं और यहाँ पे जो चिंगारी निकलती है उसे आर्क बोलते हैं। ठीक है, तो वहाँ तक जो करंट ले जाती है उसे ही क्या बोलते हैं, Electrode बोलते हैं। ठीक है, यह दोस्तों नंगी यानी बेयर या फ्लक्स कोटेड लगी हुई होती है। ठीक है दोस्तों, जो आप ये देख रहे हैं Electrode, ये दोस्तों फ्लक्स कोटेड Electrode है। ये दोस्तों नीचे फ्लक्स है और ये दोस्तों यहाँ पे बेयर है। ठीक है, आगे दोस्तों जानेंगे इसी चीज़ में Electrode में arc welding electrode धातु की बनी हुई बनी हुई तार होती है। ठीक है दोस्तों, ये मेटल का बना होता है, एक तार होता है जो स्टैंडर्ड व्यास के साइज और लंबाई में बनी होती है। ठीक है, इसका प्रयोग वेल्डिंग सर्किट को पूरा करने के लिए तथा जोड़ भरने के लिए किया जाता है। ठीक है, जोड़ भरने के लिए दोस्तों फिलर मेटल के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। इसे दोस्तों फिलर मेटल भी बोलते हैं, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया। ठीक है दोस्तों, इससे हम क्या क्या कर सकते हैं, इस पर हम किसी जॉइंट लगा सकते हैं और कोई हम गैप वगैरह इससे भर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसे इससे हम परमानेंट जोड़ ही लगाते हैं। ठीक है, आगे दोस्तों जानेंगे मैनुअल मेटल arc welding का वर्गीकरण किन बातों पर आधारित है। दोस्तों इसका निम्नलिखित बातों पर आधारित है, जैसे कि Method of coating, coating factor, types of flux coating, purpose of flux coating, core wire material. ठीक है दोस्तों, हम इसमें जानेंगे, बस पहला बताऊंगा आपको मेथड ऑफ कोटिंग की मेथड से कितने तरह से हम कोटिंग कर सकते हैं, यानी कितनी तरह से हम जो Electrode के नंगी वायर पे हम उस पर फ्लक्स चढ़ा सकते हैं। ठीक है, तो जानें दोस्तों आगे कोटिंग करने की विधि। कोटिंग करने की विधि दोस्तों, Electrode के ऊपर कोटिंग अर्थात फ्लक्स परत दो विधियों द्वारा चढ़ाई जाती है। पहला होता है डीपिंग मेथड, दूसरा होता है एक्सट्रूजन मेथड। ठीक है दोस्तों, ये दो तरह की विधि है हमारी, किसको क्या करने के लिए, मेथड ऑफ कोटिंग, ठीक है, फ्लक्स चढ़ाने के लिए। ठीक है, पहला जानेंगे दोस्तों डीपिंग मेथड क्या होता है। डीपिंग मेथड क्या होता है दोस्तों, डीपिंग मेथड होता है हमारा, इस विधि में एक बर्तन के अंदर फ्लक्स का घोल रखा जाता है, इसमें Electrode तार को डुबाया जाता है, ठीक है, और बाहर सुखाया जाता है। लेकिन इस विधि द्वारा Electrode का Electrode पर एक समान परत नहीं चढ़ती, जिससे Electrode एक समान पिघलता भी नहीं है। इसलिए इस विधि का प्रयोग कोटिंग करने के लिए कम किया जाता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये डायग्राम है, इसमें आप समझ सकते हैं, आपको मैं समझाता हूँ। ये दोस्तों आप देख सकते हैं एक एक कांच का कुछ रखा हुआ है, ठीक है, और इसके अंदर जो है फ्लक्स का घोल है, ठीक है। इसमें हम जो है अपनी Electrode की तार डालते हैं और बाहर निकाल के उसको सुखा देते हैं, ठीक है, उसे बाहर निकाल कर करते हैं, सुखाते हैं। लेकिन दोस्तों ये कभी ज़्यादा परत चढ़ जाती है, कभी कम परत चढ़ जाती है। ये दोस्तों समान रूप से पिघलता नहीं है, ठीक है। तो इस विधि का जो प्रयोग है हम कम ही करते हैं। जो दूसरी विधि है दोस्तों, जिसे हम बोलते हैं एक्सट्रूजन में विधि, ठीक है, तो इस विधि का प्रयोग ज़्यादा करते हैं। इस विधि में एक्सट्रूजन प्रेस के अंदर Electrode को फिट किया जाता है, दबाव या प्रेशर के द्वारा कोटिंग की जाती है। इस विधि द्वारा चढ़ाई गई परत एक सार यानी यूनिफॉर्म होती है, ठीक है, एक सार होती है इसमें चढ़ाई गई परत, यानी दोस्तों इसके ऊपर एक जैसा परत चढ़ता है, ठीक है। तो इसमें आगे और जानेंगे, जिसके कारण यह एक समान पिघलता है। इस विधि का प्रयोग ही अधिकतर किया जाता है, ठीक है दोस्तों। जो भी आप Electrode देखते हैं वो इस विधि के ही बनाए जाते हैं, जिसे हम एग्जीक्यूशन मेथड बोलते हैं, ठीक है। Electrode के सिरे को कुछ नंगा रखा जाता है, ठीक है दोस्तों, ये कुछ नंगा है यानी इस पर कोई परत नहीं है, जिससे उसे Electrode होल्डर में अच्छी तरह से पकड़ा जा सके। इसमें कोर वायर को फ्लक्स के घोल में सुराख वाली डाई में से गुजारा जाता है, इससे परत की मोटाई सुराख के अनुसार ही होती है, ठीक है दोस्तों। ये दोस्तों आप एक एक तरह से एक सांचा होता है, सांचा में इन सबको डाला जाता है और इनके दोस्तों साइज जो है बराबर बराबर होते हैं, कोई बड़ा छोटा नहीं होता, ठीक है दोस्तों।
आगे जानेंगे दोस्तों इसमें हम कोटिंग फैक्टर के बारे में। कोटिंग फैक्टर क्या होता है? कोटिंग फैक्टर का अर्थ है Electrode के कोर वायर के व्यास और कोटिंग करने के बाद Electrode के कोटिंग व्यास के अनुपात को कोटिंग फैक्टर बोलते हैं, ठीक है। दोस्तों कोटिंग फैक्टर जो Electrode होता है, Electrode निर्माता है, उनका एक तरह से सूत्र होता है कि Electrode की कोटिंग का व्यास, ये दोस्तों कोटिंग का व्यास हो गया, और दोस्तों Electrode के कोर वायर का व्यास यानी कोर वायर का व्यास जो हम बटे में लेके निकालते हैं तो उसे बोलते हैं कोटिंग फैक्टर, ठीक है। कोटिंग फैक्टर है दोस्तों तीन प्रकार से होता है, ठीक है, तीन प्रकार के होते हैं। पहला हैवी कोटिंग, दूसरा मीडियम कोटिंग, तीसरा लाइट कोटिंग। हैवी कोटिंग दोस्तों 1.6 से 2.2 तक होता है और मीडियम कोटिंग 1.4 से 1.5 तक और लाइट कोटिंग जो होता है 1.25 से 1.3 तक होता है, ठीक है दोस्तों। ये दोस्तों आपको मैंने बताया इन सब Electrode के बारे में, ठीक है। और अगर आप वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, ठीक है दोस्तों। वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों के साथ शेयर कर दे, ठीक है। और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके तो ब्लैक कर दे, ठीक है, और बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.